हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेकर के आई हूँ बहुत ही अच्छी रेसिपी। ये कोई खाने की रेसिपी नहीं है। आज हम लेकर के आए हैं पूजा के फूलों का कैसे हम सदुपयोग करें। तो नाली को अब हम ना करेंगे गंदा, नदी को भी नहीं करेंगे गंदा। तो फूल जो भी आप यूज़ करते हैं उसको तीन चार दिनों तक खूब कड़क धूप में सुखा लें। बिल्कुल इतनी अच्छी सूखी होनी चाहिए कि फूलों में से आवाज़ आना चाहिए। बस और क्या, उसको मिक्सी के जार में डालिए और डालने के बाद इसका एक फाइन पाउडर बना दीजिए। ये पहला वाला लॉट बस ऐसे ही सिंपल मैं कर रही हूँ। तो इसका फाइन पाउडर बना करके और किसी बड़े बर्तन में डाल दीजिएगा, क्योंकि आगे ना हम इसका आटा गूंदने वाले हैं। और जो आप कोन बाजार से लेकर के आते हो ना तीस, तीन सौ, चार सौ रुपये में नौ या दस कोन, वो मैं बनाने वाली हूँ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अब देखिए दूसरा लॉट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो कपूर तो सबके घर में होता ही है, तो इसमें कपूर डाल दीजिएगा। तो मैंने 25-30 कपूर डाले हैं। कपूर डिपेंड करता है कि क्वांटिटी कितनी है। लौंग डाल दीजिए 20 से 25। और अब हम डालेंगे इसके अंदर, आप देख सकते हो कि हमारे पास है दालचीनी, तो दालचीनी डाल दीजिए। और इसके अंदर हम डालेंगे गूगल, तो सबके घर में होता ही है, डाल दीजिए, नहीं है तो स्किप कर सकते हो आप। और पीला चंदन मैं डालूंगी इसलिए क्योंकि खुशबू बहुत अच्छी आएगी। तो इसमें सारी चीज़ें मैं डाल रही हूँ ना जिससे अच्छी खुशबू आनी चाहिए। मतलब अगर आपने एक कोन लगा दिया ना घर के अंदर, तो अड़ोसी पड़ोसी भी पूछेंगे कि भाई तुमने आज क्या जलाया है पूजा में। और ये फूल डाल दीजिए, इसका एक फाइन पाउडर बना दीजिए। बहुत अच्छा फाइन पाउडर बनाइएगा और बना करके बस इकट्ठा करते चले जाइए एक बर्तन में। मतलब आप यकीन नहीं मानेंगे कि पूजा के फूलों का भी ऐसा सदुपयोग किया जा सकता है। अब इसमें थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ गुलाब जल, तो गुलाब जल भी खुशबूदार होता है। अच्छा, गुलाब जल ज़रूर डालिएगा थोड़ा सा, क्योंकि बाइंडिंग में थोड़ा थोड़ा पानी होना चाहिए। सिंपल पानी से अच्छा है गुलाब जल डाल दीजिए। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ शहद। तो शहद की क्वांटिटी टोटली डिपेंड करती है कि आपके पास कितना मटेरियल है। तो एक चम्मच, दो चम्मच जो भी हो, देसी घी डालिएगा, इसमें रिफाइन वगैरह यूज़ मत कीजिएगा। और इसका ना डो लगाइएगा बहुत अच्छा सा। तो इसको थोड़ा टाइम लगेगा, यहाँ मसल मसल के इसका आप डो लगा दीजिएगा। पानी का यूज़ मत कीजिएगा। आप चाहो तो थोड़ा आटा डाल सकते हो, अगर आपको लग रहा है कि बाइंडिंग आपसे नहीं हो पा रही है तो थोड़ा आटा डाल दीजिएगा ना, तो वो चिपचिपी होती है तो बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी। बस और क्या। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका कोन शेप बनाएंगे। बाजार में जो मिलती है ना धूप हमारी कोन शेप वाली, उससे कम से कम दस गुना अच्छी बनने वाली है और बहुत खुशबूदार। आपको ये भी तसल्ली होगी कि घर में आप बना रहे हो तो इसमें जो मटेरियल यूज़ हो रहा है वो बिल्कुल ऑथेंटिक यूज़ हो रहा है। प्लस हम नाली और नदी में या फिर डस्टबिन में पूजा तो बड़े तसल्ली से करते हैं हम लोग, या फिर बड़े श्रद्धा से, और फूल को फिर आप डस्टबिन में डाल देते हैं, उन सबसे भी आप बच जाओगे। तो ये देखिए इस तरीके से कोन शेप बना लीजिए। एक और आपको बनाकर दिखाती हूँ मैं।
तो अगर आपसे नहीं बन पाता तो थोड़ा आटा इसमें डाल सकते हो, अदरवाइज बहुत आसानी से बन जाएगा। तो ये फूल मैंने पूजा में यूज़ किए थे, सोचा एक बार आपको बनाकर दिखा दूं, क्योंकि मैं हमेशा ही ऐसे ही कोन घर में ही तैयार करती हूँ। तो इस बार मुझे लगा कि आप लोग के साथ भी शेयर करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। बहुत दिनों से यूट्यूब पे वीडियोज़ डाल रही हूँ, लेकिन कोई भी वीडियो वायरल नहीं हो पा रही है। सोचा एक बार ये भी ट्राई करके देखूँ, आप लोगों को शायद पसंद आए। अच्छा, कोई ज़रूरी नहीं है कोन बनाए, जैसे ये देखिए लड्डू के शेप का बना दिया है मैंने, तो छोटी छोटी टिकिया के शेप का भी बना सकते हो आप। तो टिकिया के शेप का बना करके उसके ऊपर कपूर रख करके इसको जला दो। अब आपको मैं दिखाती हूँ जलाना कैसे। ये देखिए करीबन तीस पैंतीस बन के तैयार हैं। अच्छा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है, इसको धूप में मत सुखाइएगा, क्योंकि इसमें शहद डाला है और देसी घी डाला है। धूप में कोशिश करेंगे ना सुखाने की तो ये सूखेगी नहीं और पिघल जाएगी। तो पंखे में तीन चार दिनों तक के लिए रख दें और ऐसे इसको जला लें। आप देखिए पूरे घर में खुशबूदार ही हो जाएगी और इतना मज़ा आएगा ना कि आप यकीन ही नहीं मानोगे, बहुत ही अच्छी खुशबू आने वाली है। पंखे में सुखाएंगे, ध्यान रखें, बिल्कुल भी धूप में नहीं सुखाएंगे। Thanks for watching, bye bye. मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Till then.